देखो ये क्वेश्चन करना है, अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा टफ क्वेश्चन है। देखो ध्यान दो क्या है। There are n straight lines in a plane, no two of which are parallel and no three pass through the same point, है ना। N straight lines in a plane, no two of which are parallel and no three pass through the same point. If their points of intersection are joined, find number of fresh lines thus obtained. देखो क्या क्वेश्चन है, जैसे n लाइंस अपने पास हैं, n लाइंस हमारे पास एक प्लेन में है, बहुत सारी लाइंस अपने पास एक प्लेन में है, कोई भी दो पैरेलल नहीं है और कोई भी तीन सेम पॉइंट से नहीं पास होती हैं। If their points of intersection are joined, देखो जैसे उनके जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, है ना, जो उनके पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, देखो बहुत सारी लाइंस हैं ऐसे करके, जो उनके पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है उनको हमें ज्वाइन करना है आपस में, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन को आपस में ज्वाइन करना है, ठीक। तो find the number of fresh line thus obtained. देखो जैसे मान लो ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, ये है, ये है, ये है, तो क्या होगा, जैसे मान लो आपने इसको इसको ज्वाइन किया, देखो ये नई लाइन मिली, है ना। अब जैसे मान लो अगर हम इन दोनों को ज्वाइन करेंगे तो ये वही पुरानी लाइन है, या इन दोनों को ज्वाइन करेंगे तो ये वही पुरानी लाइन है। तो जब आप पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन को ज्वाइन करोगे तो उनमें कुछ पुरानी लाइनें भी हैं और कुछ नई लाइनें भी हैं, तो हमें उनमें से नई लाइनों को ढूंढना है। देखो जैसे एन लाइंस हैं, एन लाइंस हैं, कोई भी दो पैरेलल नहीं है, कोई भी तीन एक पॉइंट से नहीं पास होती हैं, तो इनके जो पॉइंट्स ऑफ इंटरसेक्शन बनेंगे, एन लाइंस के जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन बनेंगे वो कितने बनेंगे, एन सी टू। मान लो इसको मैंने के मान लिया, के लेट, है ना। जो एन लाइंस हैं, एन लाइंस के जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन बनेंगे, क्योंकि एन में से जब हम दो लाइनों को लेंगे तो एक पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिलता है, तो इतने पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन होंगे। अब दिक्कत यह है कि अगर हम जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, देखो ये के पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आए, अब अगर हम इनको ज्वाइन करेंगे तो हमें लाइनें मिलेंगी, है ना। तो अगर हम इन के को ज्वाइन करेंगे, है ना, तो जो के पॉइंट्स ऑफ इंटरसेक्शन है, तो इनसे हमें टोटल लाइंस कितनी मिलेंगी, टोटल लाइंस मिलेंगी के सी टू। देखो जो हमारे पास के पॉइंट्स ऑफ इंटरसेक्शन आए, देखो ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आए, उनमें से फिर आप उनको आपस में ज्वाइन करोगे, फिर आपको लाइंस मिलेंगी। तो कितनी लाइंस मिलेंगी, के सी टू। लेकिन समस्या ये है इन के सी टू लाइंस में कुछ लाइंस पुरानी वाली भी शामिल हैं, उनको निकाल के बाहर करना पड़ेगा। जो के सी टू लाइंस आपने बनाई हैं, मतलब ये के सी टू हमारा आंसर नहीं है, क्योंकि के सी टू में से कुछ पुरानी लाइनें भी शामिल हैं।
अब देखो पुरानी लाइनें कितनी शामिल हैं, जरा ध्यान दो। दो कैसे, जैसे मान लो एक लाइन अपने पास थी तो उसको n माइनस वन लाइनें आकर के काट रही हैं। ऐसे मान लो एक लाइन पकड़ा तो उसको n माइनस वन लाइन्स आकर के काटेंगी। कितने पॉइंट्स पर काटेंगी? देखो ये n माइनस वन पॉइंट्स पर काटेंगी, है ना। तो n माइनस वन पॉइंट्स पर ये n लाइन माइनस वन लाइनें उसको आके काटेंगी। तो देखो जब ये n माइनस वन पॉइंट्स आपके पास आए एक लाइन के, तो जब इनको आपस में मिलाओगे तो आपको लाइनें मिलेंगी, लेकिन ये वही पुरानी लाइन है। तो n माइनस वन पॉइंट्स को आपस में मिलाओगे तो n minus one C two lines आपको मिलेंगी। लेकिन दिक्कत ये है, जैसे ये n माइनस वन पॉइंट्स हैं तो इनको जब तुम आपस में मिलाओगे, तो जब आपस में इनको मिलाओगे तो n minus one C two lines मिलेंगी, लेकिन ये वही पुरानी लाइन है और ये आपको नहीं चाहिए। तो ये आपने एक लाइन को पकड़ा तो एक लाइन से आपको इतनी पुरानी लाइंस मिली, ठीक। लेकिन यही कंडीशन हर एक लाइन की है। अब जैसे आप सेकेंड लाइन लोगे तो सेकेंड लाइन को भी क्या होगा, n माइनस वन लाइनें आकर के काटेंगी, तो उनके भी आपको जो ये जब आपस में ज्वाइन करोगे तो इतनी वही पुरानी लाइंस हैं। तो मतलब इनमें ओल्ड लाइंस कितनी शामिल हैं। देखो जैसे एक को लेकर के आपको n minus one C two old lines मिली, दूसरे को लेकर भी इतनी मिलेंगी, तीसरे को लेकर भी इतनी मिलेंगी, टोटल n लाइंस हैं। हर एक लाइन को लेकर इतनी मिलेंगी, तो टोटल जो हमारी ओल्ड लाइंस मिलेंगी वो मिलेंगी n into n minus one C two. ध्यान दो, ये टोटल ये इतनी ओल्ड लाइंस हमको मिलेंगी, है ना। तो क्या हुआ देखो, फिर समझो, n लाइंस हैं उनसे total point of intersection n C two बनेंगे कि अब जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन बने हैं उनको आपस में मिलाओगे तो उनसे कितनी लाइनें मिलेंगी, उनसे लाइनें मिलेंगी के सी टू। लेकिन दिक्कत क्या है, जो लाइनें आपको मिलेंगी इसमें कुछ तो नई लाइनें, कुछ पुरानी लाइन्स हैं। पुरानी लाइंस को हटाना पड़ेगा। अब पुरानी लाइंस कितनी हैं, इसकी काउंटिंग कैसे की जाए, देखो उसका तरीका बता रहा हूं क्या। जैसे मान लो आपने एक लाइन को पकड़ा तो एक लाइन को बाकी बची एन माइनस वन लाइनें आकर काटेंगी तो एन माइनस वन पॉइंट्स मिलेंगे। इन एन माइनस वन पॉइंट्स के दो दो को मिलाओगे तो n minus one C two lines यहाँ से मिलेंगी, लेकिन ये सब नई लाइनें नहीं हैं, इनमें से किसी दो को मिलाओगे तो एक्चुअली वो ये पुरानी लाइन्स ही हैं। तो इतनी पुरानी लाइंस एक लाइन से मिली, इसी प्रकार दूसरी लाइन से भी इतनी पुरानी लाइंस मिलेंगी और हमारे पास ऐसी एन लाइंस हैं, तो एन लाइन से टोटल पुरानी लाइंस कितनी मिलेंगी, n into n minus one C two, और ये पुरानी लाइन हमें के सी टू में से माइनस करनी है तो हमें फ्रेश लाइंस मिलेंगी। देखो फ्रेश लाइंस कितनी मिलेंगी, तो फ्रेश लाइंस का आंसर हो गया K C two minus N into N minus one C two. देखो इसको सिंप्लीफाई करें, के सी टू क्या होगा, K into K minus one upon two, और ये क्या होगा N minus one into N minus two upon two. देखो के क्या है, के की वैल्यू पुट करो, के क्या है, के है n into N minus one by two, K की वैल्यू पुट करो। तो देखो के की वैल्यू पुट करेंगे तो n into N minus one by two और n into N minus one by two minus one whole divide by K और minus N into N minus one और N minus two divide by two. तो ये हमें फ्रेश लाइंस इतनी यहाँ से मिलेंगी। तो इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो हमें अपने क्वेश्चन का आंसर मिलेगा, है ना। सिंप्लीफाई कर लेंगे, बोलो कर पाएंगे सिंप्लीफाई? लोग करते हैं, अच्छा सिंप्लीफाई करते हैं। तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो हमें अपने क्वेश्चन का आंसर मिलेगा, ध्यान दो। अब हमें इसको करना है सिंप्लीफाई, ध्यान दो, ठीक है। देखो इसको सिंप्लीफाई करते हैं, इधर करते हैं, मिटा रहा हूं, यहां लिखते हैं इसको, लिखो जरा, मिटा रहा हूं जल्दी से इसको। देखो अब इसको सिंप्लीफाई कैसे करेंगे, ध्यान दो, हमें कुछ कॉमन लेना पड़ेगा। जैसे मान लो मैंने क्या किया, n n minus one by two common ले लिया, n into N minus one by two common ले लिया, तो क्या बचा, यहां से ये बचा n into N minus one by two minus one whole divide by two और माइनस ये क्या हो गया बोलो, एन माइनस टू हो गया, ध्यान दो, ठीक। अब देखो ये हो गया n into N minus one by two, देखो एलसीएम लिया तो n square minus n minus two upon four minus N minus two, ठीक। सिंप्लीफाई देखो यहां पर कर रहे हैं, ध्यान दो क्या होगा, फोर एलसीएम लिया तो n square minus n minus two minus four n plus eight और डिवाइड बाई फोर, ठीक है। थोड़ा देखो और इसको सिंप्लीफाई कर लें तो हमें और इसकी सिंप्लीफाइड फॉर्म यहाँ से मिल जाएगी, ध्यान दो, ठीक है। अब इसके जरा फैक्टर्स देखते हैं क्या हो पाते हैं कि नहीं। देखो ध्यान दो, ये हो गया n into N minus one by two N square और माइनस का फाइव एन है ना, और प्लस का सिक्स अपॉन फोर। देखो ये n into N minus one by eight, इसके फैक्टर करेंगे तो ये फैक्टर बनेंगे n minus two into N minus three. तो यही अपने क्वेश्चन का देखो फाइनल आंसर आ गया, ठीक है। N into N minus one N minus two N minus three by eight, ये हमारे क्वेश्चन का फाइनल आंसर आ गया। मतलब अब हम इसको एज ए स्टैंडर्ड फार्मूला भी यूज कर सकते हैं चाहे तो।
है ना। हालांकि इतने फार्मूले याद करना आसान नहीं होता है, लेकिन अच्छा क्वेश्चन है काफ़ी, है ना। देखो वो मैंने पुरानी लाइंस कैसे निकाली वो बात दिमाग में रखनी है और उसको माइनस किया, ठीक है। लिखो बच्चों ध्यान से, अच्छा क्वेश्चन है काफ़ी।